Hello class eleventh students, trigonometric functions के सिक्सटीन्थ क्वेश्चन को हम लोग जो कि थर्ड एक्सरसाइज का है आज की वीडियो में सॉल्व करेंगे। हमें प्रूफ करना है कि cos nine x minus cos five x divide by seven sine seventeen x minus sine three x जो है इसके इक्वल होगा। बहुत आसानी से आ जाएगा अगर आपको फॉर्मूला मालूम है तो। फॉर्मूला मैं आपके सामने लिख दे रहा हूँ। Cos x minus cos y का फॉर्मूला होता है minus two sine x plus y by two और फिर होता है sine x minus y by two और sine x minus sine y का फॉर्मूला होता है two cos x plus y by two को और cos sorry sine sine x minus y by two, ये फॉर्मूला होता है। आपको क्लियरली दिख रहा होगा ऊपर वाले में ये वाला फॉर्मूला इस्तेमाल होगा और नीचे वाले में ये वाला फॉर्मूला इस्तेमाल होगा। यूज़ करते हैं तो क्या जाएगा आपका ऊपर वाले में, क्योंकि जब आप कॉस यूज़ करते हैं cos x minus cos y का तो माइनस टू आता है पहले, तो लिखेंगे हम लोग माइनस टू, फिर लिखेंगे साइन एक्स प्लस वाई करेंगे यानी nine x plus five x divide by two करेंगे, फिर एक बार sine x minus y by two करेंगे यानी nine x minus five x divide by two करेंगे, ठीक है, whole divide by whole divide by. अब देखिएगा sine x minus sine y का फॉर्मूला यूज़ करेंगे तो पहले टू आएगा, पहले क्या आएगा टू आएगा, तो ये two divide by two cos x plus y करेंगे यानी seventeen x plus three x divide by two करेंगे, और फिर साइन एक्स माइनस वाई करेंगे यानी seventeen x minus three x divide by two करेंगे, ठीक है, क्लियर है। अब देखिएगा ये जाएगा minus two sine seven x sine two x divide by two cos ten x और फिर साइन सेवन एक्स। समझिएगा जब आप इस ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे तो सेवन एक्स आएगा, इस ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे टू एक्स आएगा, और इसको सॉल्व करेंगे तो टेन एक्स आएगा, और इसको सॉल्व करेंगे तो सेवन एक्स आएगा। और फिर आपको क्लियरली दिखेगा, एकदम साफ साफ तरीके से दिखेगा, ये टू से टू कट रहा है, ठीक है, कट जा भाई, हाँ, सेवन एक्स से सेवन एक्स कट रहा है, आपको क्लियरली दिख रहा है कि एक माइनस बच रहा है तो माइनस लिखेंगे, फिर दिख रहा है साइन टू एक्स बच रहा है तो साइन टू एक्स लिखेंगे, नीचे बच रहा है cos ten x, cos ten x लिखेंगे और अच्छा सा साइन करेंगे, अच्छा सा साइन करेंगे और कहेंगे कि हमारा आंसर आ गया है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। बहुत ईजी था, ऊपर वाले में फॉर्मूला लगाइए, नीचे वाले में फॉर्मूला लगाइए, कट पिट के आंसर आ ही जाएगा। अगर वीडियो समझ में आया तो लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा, ठीक है। और आज के वीडियो इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।